हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों notification का तो आपको पता चल ही गया होगा, बिहार सेकंड फेज, फेज का notification आ चुका है। कल रात हमने वीडियो भी डाल दी थी, तो आप लोगों ने देख ली होगी, और अगर नहीं देखी तो आप देख सकते हैं यूट्यूब पे, आपके चैनल पे ही आपकी वीडियो पड़ी हुई है रात की। फिलहाल आज की वीडियो में बात करेंगे कि बिहार सेकंड फेज का BPSC teacher सेकंड फेज, इसका नाम हम बिहार सेकंड फेज दे रहे हैं। आगे से अब इस चीज का ध्यान रखेंगे आप लोग कि जब भी आपको यूट्यूब पे इसकी क्लासेस सर्च करनी होगी तो बिहार सेकंड फेज के नाम से ही हम इसकी तैयारी करेंगे और इसकी वीडियोस भी बिहार सेकंड फेज के नाम से आएगी, क्योंकि जो आपका बीपीएससी ने notification जारी किया है वो सेकंड फेज के नाम से ही किया है। मतलब उन्होंने हिंदी में लिखा है, द्वितीय चरण करके उन्होंने लिखा है, लेकिन उसका मतलब इंग्लिश में सेकंड फेज ही है। तो अभी क्या है कि अब इस नाम से जो है ये सारी प्रक्रिया आगे चलने वाली है, ठीक है। तो बिहार सेकंड फेज की शिक्षक भर्ती में कौन कौन अप्लाई कर पाएगा, eligibility criteria क्या है इसका, और इसमें सीटेट दिसंबर 2023 वालों को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, आपका बीएड डीएलएड और जो आपका बीटीसी वगैरह कर रहे हैं, अपियरिंग में है, उनको मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, उस मुद्दे पे आज की इस वीडियो में बात करेंगे। आगे आपको तैयारी कैसे करनी है, कौन से पॉइंट्स रहेंगे, उन पे भी बात करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं हम अपनी क्लास। जो लोग भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको वीडियोस मिलती रहे आगे, क्योंकि तैयारी आपकी पूरी इसी चैनल पे होगी। फ्री में पूरी तैयारी मिलेगी आपको, बिल्कुल एससीईआरटी की सारी किताबों का निचोड़, एससीईआरटी के नोट्स और आपकी जितनी भी जीएस है, जितनी भी तैयारी आपकी होगी, कंप्लीटली आपका बैच आपका पूरा पूरा यहीं पे आपको यूट्यूब पर ही फ्री में, वो भी बहुत जबरदस्त तरीके से कराया जाएगा। तो चैनल सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल, बेल आइकन वाले पे ऑल पे क्लिक करना ताकि आपको notification हैंड टू हैंड मिलती रहे। देखो यहाँ पे बात करेंगे हम, उसके अलावा आप ऐप भी डाउनलोड कर लेना, SA Teacher Academy का ऐप है, यहाँ से प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा, तो वहां से डाउनलोड कर लेना। इस पे भी आपको नोट्स मिल जाएंगे और जो डेली क्लासेस हुआ करेगी उसकी जो पीडीएफ मिला करेगी, जो क्वेश्चन सीरीज हम कराएंगे उसकी जो पीडीएफ है वो सारी ऐप पे मिलेगी। तो इसलिए ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना। टेस्ट सीरीज भी आपको ऐप पे ही मिलेगी, तो यही आपको हेल्प करेगा आपका ये एग्जाम क्वालिफाई करने में। तो प्ले स्टोर आप सबको पता है, उस पर SA Teacher Academy टाइप करेंगे तो आपको ऐप मिल जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि इसकी eligibility क्या है, कौन कौन Form भर सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे हम बात करें सीटेट या एस्टेट अपीयरिंग वाले भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, तो इसमें आपका जवाब है यस, ठीक है। क्योंकि आपका जो अभी पिछली शिक्षक भर्ती हुई है, जो फर्स्ट फेज आपका हुआ है शिक्षक भर्ती का भी वाला, उसमें भी आपका सीटेट एस्टेट अपीयरिंग वालों को उन्होंने लिया था। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हुए कि उनका सीटेट पास नहीं हो पाया, लेकिन उन्होंने एग्जाम क्वालिफाई कर लिया था, तो उससे क्या हुआ कि सिलेक्शन उनका नहीं हो पाया। तो आप लोगों को सीटेट दिसंबर 2023 पे भी फोकस रखना है साथ साथ, क्योंकि दिसंबर 2023 पास करेंगे तभी आपका ये इसमें सिलेक्शन हो पाएगा। तो यहाँ पर और सीटेट की तो सेकंड पेपर आपको चाहिए होगा, क्योंकि अभी आगे बात करेंगे कौन से सिक्स टू एट में क्या क्या चाहिए, नाइन्थ में क्या क्या चाहिए, इलेवन ट्वेल्थ में क्या क्या चाहिए, नीचे सारी चीजें मैंने लिख रखी है, सब eligibility की बात करेंगे। फिलहाल यहाँ पे बात करें तो एस्टेट वालों का तो रिजल्ट आ चुका है, एस्टेट वालों का तो एग्जाम हो चुका है, तो रिजल्ट शायद, हाँ तो रिजल्ट आ चुका है, हाँ एस्टेट वालों का। तो इसमें जो है आपका ये तो अपेयरिंग अभी है ही नहीं आपके सामने और नेक्स्ट की नोटिफिकेशन का भी आता पता नहीं है। फिलहाल सीटेट वालों की बात चल रही है तो सीटेट दिसंबर में क्योंकि होना है तो इन अपेयरिंग वालों को आपको मौका मिलेगा, ठीक है। उसके अलावा बात करें हम तो बीएड और डीएलएड वाले अपेयरिंग वाले जो हैं, क्या उनको मौका मिलेगा? तो इनका मौका नहीं मिलेगा भाई, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर और सिर्फ यही नहीं पूरी इंडिया में ही कहीं पर भी शिक्षक भर्ती आती है तो जो आपका डिप्लोमा या आपकी जो डिग्री चल रही होती है, जो शिक्षा शास्त्र में आपकी डिग्री चल रही होती है, उसको कंप्लीट ही मांगते हैं आपकी, उसमें आपका अपेयरिंग वालों को नहीं लेते, चाहे वो डीएसएसबी हो चाहे केवीएस हो, कोई सा भी एग्जाम हो। तो यहाँ पर भी सेम रूल है, बीएड डीएलएड जो फर्स्ट सेमेस्टर में या फोर्थ सेमेस्टर में थर्ड में है उनको मौका नहीं मिलेगा, आपका पास होना चाहिए, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, अब इसमें अगर हम बात करें अदर स्टेट्स वालों को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो भाई अदर स्टेट्स वालों को मौका मिलेगा, बिल्कुल पूरा मौका मिलेगा। लेकिन यहाँ पे एक ध्यान रखने वाली बात यह है कि उनको सीटेट में थोड़ा सा अंतर रहेगा, और वो क्या अंतर रहेगा कि जो सीटेट वाले होते हैं हमारे बिहार के ही जो बच्चे हैं उनको तो 82 पे ले लिया जाता है, ओबीसी अगर आप हैं, जनरल को तो 90 पे ही लेंगे, लेकिन अगर जनरल के अलावा आप हैं तो आपको 82 पे ले लिया जाता है अगर आपका सीटेट में 82 मार्क्स हैं। लेकिन अगर आप बाहर के हैं, यानी कि बिहार से बाहर के हैं, आप यूपी के हैं, आप दिल्ली के हैं, आप उत्तराखंड के हैं, तो आपको जो है पूरे 90 मार्क्स ही लगेंगे, 82 पे आप नहीं भर पाएंगे, क्योंकि अदर स्टेट में जाते ही आप जनरल वालों में काउंट हो जाते हैं। तो अदर स्टेट्स वाले ये ध्यान रखिए, आपको सीटेट में 90 नंबर ही पूरे लाने हैं, उससे ऊपर लाने हैं, 89 पे भी आपका नहीं हो पाएगा। अब बात करें आगे qualification क्या क्या रहेगी, कौन कौन सी चीजों की, तो उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे अगर हम बात करें qualification की, तो सिक्स टू एट की जो qualification रहेगी उसमें आपको ग्रेजुएशन चाहिए 50% नंबर के साथ। सबसे पहली चीज शर्त यही है कि आपको 50% नंबर होने चाहिए आपका, चाहे आपने बीए कर रखो, बीएससी कर रखो, जो भी आपने ग्रेजुएशन कर रखी है, और साथ में आपको बीएड और डिप्लोमा डीएलएड में से कोई एक आपका चलेगा। यहाँ पे डिप्लोमा नहीं चलेगा, जो सिर्फ डी एड होता है यानी डिप्लोमा इन एजुकेशन, जो सिर्फ इसी तरह से आपका जेबीटी होता है, एक डिप्लोमा होता है, तो डिप्लोमा वाले सिर्फ प्राइमरी में भर पाते हैं। इसमें सिक्स टू एट में आपका या तो डीएलएड चलेगा, बीटीसी चलेगा और आपका बीएड चलेगा, ये इसके अंदर चलेगा। साथ में इसके सीटेट सेकंड पेपर पास मांगेगा, मतलब अपियरिंग में आप भर पाएंगे, लेकिन जब आपकी ज्वाइनिंग होगी तो ज्वाइनिंग से पहले पहले आपको सीटेट सेकंड पेपर का सर्टिफिकेट उनको दिखाना पड़ेगा, तो इसलिए आपके पास सेकंड सेकंड पेपर का सीटेट का पास होना जरूरी है। अब इसमें एक और छूट है, वो है 45% अंकों की। ग्रेजुएशन में आपके 45% अंक चल जाएंगे, लेकिन वो कब चलेंगे? वो तब चलेंगे जब विनियम 2002 के अनुसार एक आपका आया था राष्ट्रीय शिक्षा राष्ट्रीय शिक्षा परिषद आया था, एक राष्ट्रीय शिक्षा अध्यापक परिषद, ऐसे करके विनियम 2002, अगर उसके अनुसार उसके अंडर आपने ये कर रखा है बीएड या डीएलएड, उसके अंडर आपने कर रखा है बीएड डीएलएड, अगर आपने बीएड अगर आपने विनियम 2002 के अंदर कर रखा है आपने, तो आपका ग्रेजुएशन में 45 प्रतिशत अंक भी आपके चल जाएँगे, ठीक है। ये आपका हो गया सिक्स टू एट का। अब नाइन टेंथ की बात करें हम, तो इसमें आपको ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों चल जाएँगे आपके 50 प्रतिशत अंकों के साथ। ये दोनों का मतलब क्या होता है, वो ये होता है, मान लीजिए आपके ग्रेजुएशन में 50 प्रतिशत अंक नहीं है, आपके कम है, 40 प्रतिशत है या 42 या 43 प्रतिशत है, इस तरह से है, तो आपके और आपके पीजी में 50 प्रतिशत या उससे ऊपर है, तो ग्रेजुएशन की डिग्री ना लगा के आप पोस्ट ग्रेजुएशन का लगा सकते हैं कि हमारे पोस्ट ग्रेजुएशन में 50 प्रतिशत नंबर पूरे हैं, तो ये इसमें फायदा हो जाता है। ये चाहिए आपको, प्लस आपको बीएड चाहिए होगा और प्लस आपको एस्टेट वन, जो आपका बिहार एस्टेट होता है उसका पेपर वन आपको चाहिए। किसके लिए? नाइन्थ और टेंथ के लिए आपको एस्टेट का पेपर वन चाहिए। इसमें भी यही सेम छूट है कि इसमें भी आप 45 प्रतिशत अंक पे जा सकते हैं, इसमें भी आप 45 प्रतिशत अंक पे जा सकते हैं। सेम रूल है, अगर आपने विनियम 2002 या 2007, इसके लिए दो थे, इसके लिए 2002 और 2007 दो थे, अगर आपने विनियम 2002 और 2007 के तहत बीएड कर रखा है तो आप 45 प्रतिशत अंकों के साथ भी इसमें अप्लाई कर पाएँगे, ठीक है। अब बात करें इलेवेंथ टेंथ की, तो यहाँ पे भी आपको क्या करना है, यहाँ आपका पोस्ट ग्रेजुएशन आपको चाहिए, यहाँ ग्रेजुएशन से काम नहीं चलेगा, मास्टर डिग्री होनी चाहिए, एमए हो आपके पास, एमएससी हो आपके पास या एमटेक हो आपके पास, जो भी आपकी मास्टर डिग्रीज होती हैं वो आपको चाहिए। कितना? 50 प्रतिशत अंक के साथ में चाहिए, प्लस आपको बीएड चाहिए, प्लस एस्टेट का पेपर टू चाहिए। यहाँ पर नाइन टेंथ में एस्टेट का पेपर वन, इलेवन ट्वेल्थ में आपका एस्टेट का पेपर टू आपका पास होना चाहिए, ये इसका रूल है, ठीक है। अब यहाँ पे भी सेम छूट है, यहाँ पे वही वाली 45 प्रतिशत अंक से ही आप कर पाएँगे अगर 2002 2007 विनियम के अंतर्गत आपने बीएड कर रखा हो, ठीक है। सेम रूल वही आपका यहाँ पे भी लागू हो जाता है। अब सब्जेक्ट वाइज कैसे, सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन कैसे बनेगा, तो उसके कॉम्बिनेशन का जब आपका नोटिफिकेशन, जब अप्लाई और फॉर्म अप्लाई होने वाले दिन आपका जो नोटिफिकेशन आएगा उसके अंदर सारी डिटेल लिख के देंगे वो कि अगर आपको इस सब्जेक्ट का टीचर बनना है तो इसके साथ में इस तरह के सब्जेक्ट होने चाहिए। जैसे मैं अभी पिछले वाले की बात करूँ तो उन्होंने लिख रखा था कि अगर आप मैथ का अध्यापक बनना चाहते हैं तो मैथ के साथ में ग्रेजुएशन में आपने भूगोल और आपका रा, ये रासायनिक विज्ञान आपने पढ़ रखा हो, ये दो चीजें आपके साथ में आपने पढ़ रखी होनी चाहिए, किसमें, ग्रेजुएशन में, और मैथ भी पढ़ रखा हो, तब जाके आप जो है कॉम्बिनेशन आपका बनता है। तो इस तरह से अब ऐसे नहीं बनेगा कि आपने मैथ तो है ग्रेजुएशन में और साथ में आपकी हिस्ट्री है, साथ में आपकी ज्योग्राफी है। बीए भी होता है, बीए भी मैथ से होता है, तो बीए अगर आपने मैथ से कर रखा है तो आप मैथ के टीचर नहीं बन पाएँगे क्योंकि साथ में आपके वो सब्जेक्ट नहीं होंगे। साथ में आपने मान लीजिए हिंदी पढ़ रखी है मैथ के साथ में, तो आप मैथ के टीचर शायद ना बन पाए। तो ऐसा कुछ रूल होता है, वो तभी फिक्स बन, मतलब पूरी बात बता पाएँगे जब नोटिफिकेशन आपका जारी होगा। फिलहाल इतनी बातें आप इसको नोट कर लीजिए और यही इसी हिसाब से आप जो है अपनी तैयारी में लग जाइए। अब यहाँ पे एग्जाम डेट की बात करें तो वो तो वैसे कल बता ही दी थी हमने, एक बार फिर से यहाँ पे हम जो है रिकवर कर लेते हैं।
और तैयारी कैसे करेंगे उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। देखो, अगर बात करें हम एग्जाम डेट की, तो आपका एग्जाम का अप्लाई, अप्लाई जो हो जाएगा, अप्लाई आपका 3 नवंबर से स्टार्ट हो रहा है और आपका एग्जाम जो हो रहा है, एग्जाम डेट वो आपकी 7 दिसंबर है, ठीक है। 7 दिसंबर से 10 दिसंबर तक आपके एग्जाम चलेंगे। तो इसकी बात करें तो यहाँ पर आपको जो है लगभग एक महीना ही बीच में मिल रहा है, और अगर आज से जोड़ेंगे तो एक महीना 10 दिन मान लो, है ना, अगर इस हिसाब से मानोगे आप तो इसमें ज्यादा समय आपके पास है नहीं पढ़ाई करने के लिए। बट इन्होंने नीचे एक लाइन लिख रखी थी कि इन तिथियों में चेंज किया जा सकता है अगर जरूरत पड़ी। तो अगर आपका ये जो है थोड़ा सा इसमें एक्सटेंड करेंगे भी तो बहुत ज्यादा नहीं करेंगे, बस ये हो सकता है 7 दिसंबर की बजाय आपका दिसंबर में ही दिन बढ़ा देंगे, एंड दिसंबर में आपका पेपर ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है अभी से तैयारी में लग जाना है। अब यहाँ पे जो मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है वो क्या है वो मैं आपको बता दूं। जब आप, वैसे तो मैं उसकी एक अलग वीडियो बनाऊंगा तैयारी कैसे करनी है, फिर भी यहाँ शॉर्टकट में बता रहा हूँ। सबसे मेन आपकी एक तो करंट अफेयर है, प्लस आपका एक जीएस जनरल स्टडीज है। जनरल स्टडीज के अंदर ही आपका जो है राष्ट्रीय आंदोलन आ जाते हैं, आपका इतिहास भी उसी में आ जाता है, आपका भूगोल भी उसमें आ जाता है, और बेसिक साइंस जो होता है वो भी जीएस के अंदर ही आता है। तो ये कुल मिला के ये आपके कितने 58 और 20 कितने होते हैं आपके 78, 78 नंबर का सिर्फ ये था आपका जीएस, जो अभी पहला पेपर हुआ है उसको मैं कराऊंगा यहाँ पे, प्रीवियस पेपर सॉल्व करवाऊंगा आपको यहाँ पे। तो उसमें 78 नंबर का केवल जीएस था, फिर करंट अफेयर था, तो सोचो, और 120 नंबर के अंदर अंदर थे ये चीजें। फिर उसके अलावा मैथ, और मैथ का भी कंटेंट इन्होंने काफी ज्यादा दे रखा है, लगभग 16 से 20 के बीच में क्वेश्चंस थे जो मैथमेटिक्स के थे। तो अगर ये दो सब्जेक्ट आपने पक्के कर लिए तो आपका सिलेक्शन समझो हो गया वहां पे। तो ये चीजों पे ध्यान देना पड़ेगा। तो मैं कहने वाली बात यह है कि जीएस की क्लास आपकी कल आज में ही स्टार्ट हो जाएगी। कोशिश करूंगा आज अब आपकी एक आध वीडियो आ जाए, लेकिन कल से आपकी जीएस की क्लास स्टार्ट हो जाएगी चैनल पर ही यहीं पे, ठीक है। और आपके जो नोट्स मिलेंगे वो आपको यहाँ पर मिलेंगे, पूरे कंप्लीटली नोट्स मिल जाएंगे आपको। तो नोट्स पढ़ने के बाद आपको उसमें आपको जो है बहुत ज्यादा कंटेंट नहीं पढ़ना पड़ेगा कि आपको 20-25 किताबें, क्योंकि इसका सिलेबस बहुत वाइड है, आप सब लोग जानते हैं। ढूंढते ढूंढते ही आपका एक महीना निकल जाएगा, पढ़ोगे तो कब। तो इसलिए नोट्स ही आपके पास वो साधन है जो आपको ये एग्जाम पास करा सकता है। पिछली बार भी नोट्स में से बहुत जबरदस्त आया है, मतलब जीएस तो पूरी की पूरी नोट्स में से ही आई थी, जिसने जिन्होंने पेपर दिया है उन्हें पता होगा। तो बहुत जबरदस्त तरीके से आपका नोट्स में, और इस बार नोट्स और अपडेट कर दिए हैं और भी चीजें उसके अंदर जो है सुधार सुधार कर रहा हूं इस प्रीवियस पेपर को देखते हुए। तो ये ऐप डाउनलोड कर लो, टेस्ट सीरीज भी वहीं पे आ जाएगी, सब चीजें आ जाएंगी। चलो, बट अब बाकी चीजें आपकी नेक्स्ट वीडियो जब मैं बताऊं बनाऊंगा कि किस तरह तैयारी करें, उसमें बताऊंगा सारी डिटेल से सारी चीजें। तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन दबा लो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।